नमस्कार दोस्तों मैं आचार रविंद्र, अध्यात्म अवर्णेश पर आपका स्वागत करता हूँ, आज बहुत ही महत्पुर्ण विशय है, शुर्य को अर्ग कैसे दे, कैसे जीवन में शुर्य के अर्ग से आप पडिवर्टन ला सकते हैं, शुर्य देब, जो कि सारे ग्रहों के राजा ग्रह हैं, आपके कुंडली में प्रथम भाव का अर्थात आपके पूरे आत्म कारक ग्रह माना जाता है, पिता का कारक ग्रह माना जाता है, आपके जीवन में सब कुछ परदान करने वाले कारक ग्रह शुर्य माना जाता है, शुर्य देब को आप नित्य ब्रह्म महुर्थ में अगर जल अर्पित करते हैं, शुर्य अर्ग देते हैं, तो जीवन में चमतकारी लाब मिल सकता है, इसके बिधी क्या है? तामे के पात्रशे, अच्छत और लाल चंदन, लाल पुष्प, शमर्पित करके अर्ग देना चाहिए, साबधानिया यह है, कि अर्ग देते बक्त, शुर्य अर्ग के छीटे, जल के छीटे, आपके पाउं को नहीं असपर्स करें, अर्थात किसी गमले में या पात्र में शुर्ग के अर्ग को दें, तो अतिउप्टम है, नहीं तो किसी उंचे अस्थान से जल दें, तो बहुत ही अच्छा है, शुर्ग अर्ग जब देते हैं, तो पुर्व दिशा की ओर करके दें, और उनकी किर्णे, आपके हर्ट को, आत्मा को असपर्स करते हुए, पूरे शरीर से गुजरें, इस से लाव ये होगा, कि आपको कभी भी हर्ट की विमारी नहीं होगी, हिर्दय रोग नहीं होगा, क्योंकि हिर्दय रोग की सुरी के रश्मियोशे, उसकी पूष्टी होती है, क्योंकि आत्मा का कारक, हिर्दय का कारक, शुरे देब को माना गया है, आप इतिहास का गवा लेते हैं जब भी रावन बध के पहले शिरी राम जी ने शुरी साधना की थी शुरी को अर्ग प्रती दिन देते थे और अपने शक्ति को एकत्रित करते थे तभी वह रावन की नाभी में जो अम्रित था उसे सुखा पाए थे दूसरी बात है कि कर्ण को आप जानते हैं चुकि उनको शुरी पुत्र के रूप में जाना जाता था वह प्रती दिन शुरी नमस्कार शुरी साधना करते थे और इस प्रकार उनके जीवन में एक अवह कवच शुर के द्वारा परदान किया गया है अरथात जो भीव्यक्ति आज के समय में शुर्ग को अर्ग देता है शुर्ग साधना करता है सुरी नमश्कार करता है शुर्ग के दिन अर्थात रविवार के दिन अगर वो नमक गरन नहीं करता है गूर चावल इक्त्यादी का जीवन में भोग लगा करके शुर्धेप को गरन करता है तो शुर्ग की असीम कृपा प्राप्त होती है शुर्ग को प्रसंद करने के लिए अपने पिता की सेवा करना पिता नहीं है तो पिता तुल लोगों की सेवा करना बहुत है आवशक है क्योंकि शुर्धेव पिता के कारक्गर है अब हम आते हैं कि अगर आप जीवन में सरकारी नोकरी चाहते हैं या जीवन में तरकी चाहते हैं पदोनत्ती चाहते हैं तो शुरी शाधना सुर की सेवा शुरी की अर्ग देना इत्यादी सामिल है कभी भी यह उपचार अगर करते हैं तो मन में भाव लेकर के करें शंकल्प लेकर के करें शुरिदेव को समर्पित हो करके करें और पूरी शर्धा विश्वास के साथ करें जीवन में एक नहीं कई ऐसी घटनाय हुई है जो की इतिहास गवा है कि शुरिशाधना के बाद जो भी चाहा है व्यक्ति उसे प्राप्त हुआ है इस प्रकार आप जानते हैं कि पुत्र प्राप्ति के लिए भी शुरिशाधना अती आवशक है सुर के द्वारा जो है सो पुत्र की प्राप्ति होती है जैसे कुंटी ने प्राप्ति किया था इस प्रकार कई उधारन है बिहार और उत्तर प्रदेश में छट पूजा के जाती है सुरिशाधन के जाती है और उसका मुख धेश होता है कि आरोगिता, पुत्व प्राप्ति और पडिवार के शुक्षम्रधी के लिए तो इस प्रकार सुरिशाधना के द्वारा आप जीवन में कई पडिवर्तन कर सकते हैं सरकारी नौकरी जैसे की धन संपदा जैसे की अपने जीवन में पदो नत्ती ब्यपार में लाव इत्यादी सारा चीज सुरिश के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है धन्यवाद फिर मिलते अगले वीडियो में नमस्कारू